नमस्कार दोस्तों, अनिल चोपड़ा स्वागत करता हूँ आप सबका। दोस्तों, आज मैं आपको बताने वाला हूँ मोरिंगा का फार्म तैयार करना है तो हम फ्री में कैसे कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, हम वीडियो की शुरुआत करते हैं। दोस्तों, जब हमें मोरिंगा का फार्म तैयार करना है तब हम दो विधि से फार्म तैयार कर सकते हैं। एक है सीड से प्लांट तैयार करके हम फिर प्लांटेशन करें, और दूसरा है कि आप स्टिक का प्लांटेशन करके फार्म तैयार करें। तो स्टिक से आप फार्म तैयार करोगे तो आपको जैसा फ्रूट मिल रहा है वैसा ही फ्रूट आपको मिलेगा। अगर आप सीड से फार्म तैयार करना चाहोगे तो सीड से सभी प्लांट में एक जैसा फल नहीं आएगा। जो प्लांट पे स्टिक निकलेगी वो स्टिक में क्या होगा कि कुछ स्टिक है वो रेड कलर की बन जाएगी, कुछ लंबी निकलेगी, टूकी स्टिक निकलेगी, कुछ एकदम जाडी स्टिक बन जाएगी, कुछ पतली स्टिक बन जाएगी। तो अलग-अलग स्टिक आपको मिलेगी, मतलब उसमें आपको मार्केट का रेट अच्छा नहीं मिल पाएगा। तो इसलिए मेरे हिसाब से और मेरे अनुभव के हिसाब से मैं आपको बताऊं, मोरिंगा का प्लांटेशन स्टिक से जितना किया उतना ही शानदार आपको रिजल्ट देगा, क्योंकि एक जैसी आपको सभी स्टिक मिलेगी, जिसका मार्केट वैल्यू भी अच्छा होगा और मार्केट में दाम भी आपको अच्छा मिलेगा और फ्रूट की क्वालिटी अच्छी मिलेगी। तो चलिए दोस्तों, मैं आपको सबसे पहले बताता हूँ कि मोरिंगा का स्टिक का प्लांटेशन करना है तो सबसे पहले हमें जो पौधा में अच्छा फ्रूट लग रहा है वो पौधे को सिलेक्ट करने के बाद हमें उसमें से कटिंग लेना है, और कटिंग कैसे लेना है और उसको कैसे हम ट्रीट करें और इसके बाद हम कैसे प्लांटेशन करें, ये सारी विधि मैं आपके साथ शेयर करता हूँ। चले दोस्तों, मेरे पास ये मोरिंगा का प्लांट है और ये प्लांट में स्टिक अच्छा आता है, तो ये स्टिक मुझे अच्छी लगती है, तो इसका मैं मल्टीप्लाई करूँगा मेरे फार्म में। वो पूरी प्रोसेस मैं आपको बताता हूँ। ये स्टिक अभी मैच्योर नहीं है तो इसमें से हम प्लांट बनाने जाएंगे तो प्लांट नहीं बनेगा, ये सूख जाएगी। तो हमें इसमें से मैच्योर स्टिक सिलेक्ट करनी है। देखिए, मैं यहाँ से कट करके आपको बताता हूँ। ये मैच्योर स्टिक है, इसको मैं कट करता हूँ। देखिए, मैंने इसको कटिंग किया। अभी ये छोटी-छोटी स्टिक है, उसको मैं सबको निकाल देता हूँ। इतना इतना कट कर दिया है मैंने, और ऊपर से ये भी कट कर देता हूँ। ये बन गया एक स्टिक। इस तरीके से मैं दूसरी एक स्टिक और ले लेता हूँ आपको बताने के लिए।
ये देखिए, ये दूसरी एक स्टिक मैंने ले ली, इसको भी मैं कट कर देता हूँ। दोस्तों, जब हमें स्टिक का प्लांटेशन करना है तो हम दो तरीके से कर सकते हैं। एक है कि हम इसका पहले पौधा तैयार करें, नर्सरी तैयार करें बैग के अंदर, और दूसरा है कि हम ये स्टिक को डायरेक्ट अपने फील्ड में लगाएं। जब हम इसको ओपन फील्ड में लगाते हैं तो क्या होता है दोस्तों कि जब वेदर में नमी बनी रहती है तो वो समय में डायरेक्ट स्टिक का प्लांटेशन करें तो उसमें सक्सेस रेशियो में ज़्यादा मिलता है। अगर नमी नहीं है तो ये स्टिक को हमें पहले नर्सरी में तैयार करना पड़ेगा। पॉलीथीन बैग में पूरा खाद का मिक्सचर बना के उसके अंदर डाल के हमें लगाना है। दोस्तों, मेरा जो स्टिक है वो मैंने कटिंग करके ले लिया है प्लांटेशन के लिए, और मेरा ये अमरूद का प्लांटेशन किया हुआ है। यहाँ आप देख सकते हो अमरूद लगाया है और उसकी दोनों साइड में मैं वेटिवर लगाया है, और यहाँ पर मेरा पॉइंट बैठ रहा है अमरूद के बीच में, तो मैं यहाँ पर ये स्टिक का प्लांटेशन करूँगा। और आपको फार्मिंग करना है तो आप पहले डिसाइड कर लीजिए क्या स्पेसिंग पे आपको स्टिक लगाना है, मतलब पौधा लगाना है, उस हिसाब से आप वहाँ पर ये सारी प्रक्रिया कर सकते हो। सबसे पहले दोस्तों आपके पॉइंट के ऊपर आपको ऐसा गड्ढा बनाना है, आधे फीट जितना आपको खड्डा बनाना है। अभी इसके साथ मैं क्या करता हूँ, थोड़ा सा खाद डाल देता हूँ। आप भी अच्छा खाद डाल सकते हो इसमें, और ये मिट्टी के साथ मिक्स करके बाद में हम डालेंगे। इसके साथ मैं ले लेता हूँ rising leaf organic pellet fertiliser. देखिए दोस्तों, ये rising leaf organic pellet fertiliser है। दोस्तों, ये खाद के बारे में अधिक जानकारी चाहिए तो मैं स्क्रीन के ऊपर कंपनी का नंबर देता हूँ, वहाँ से आप जानकारी ले सकते हो। और मैंने स्पेशल इस खाद के बारे में भी वीडियो बनाया है, ये खाद के बारे में अधिक जानना चाहते हो तो मेरा वीडियो भी आप देख सकते हो, जिसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। तो ये खाद को भी मैं इसके साथ मिक्स कर रहा हूँ। और इसके बाद मैं ले लेता हूँ राइज, यहाँ पर ट्राइकोडर्मा है मेरे पास, वो ट्राइकोडर्मा को पाउडर को पाँच ग्राम जितना, ये देखिए ये एक मिक्सर बन गया। और इसके साथ पूरा मिक्स कर देना है मिट्टी के साथ इसको इस तरीके से। ये मिक्स करने के बाद हमें ये जो गड्ढा बनाया है इसके अंदर पूरा हमें फिल कर देना है, डाल देना है। ये मैंने पूरा डाल दिया, बराबर। अभी इसके ऊपर हम स्टिक का प्लांटेशन करेंगे।
दोस्तों, ये जो मैंने मिक्सर तैयार करके ये खड्डे में डाला है तो मैंने यहाँ पर खड्डे में डाला है। अगर आप नर्सरी तैयार करना चाहते हो तो पहले आप पॉलीथीन बैग के अंदर ये पूरा खाद का मिक्सचर बना के पॉलीथीन बैग को भर दीजिए और इसके ऊपर स्टिक का प्लांटेशन करें। अभी ये मैंने डाल दिया है। ये डालने के बाद मेरे पास जो स्टिक है उसको मैं लगाऊंगा। तो दोस्तों, ये स्टिक कटिंग करने के बाद आपको पहले क्या करना है, नीचे वाला जो हिस्सा है यहाँ पर, इसको हमें तिरछा कट लगाना है। सीधे सीधा कट नहीं रखना है, तिरछा कट लगाना है। देखिए, आपको दिखता होगा ये तिरछा कट लगा है। इस तरीके से आपको कट लगाना है। इसके बाद यहाँ पर हम लगाएंगे और लगाएंगे तो यहाँ से तीन चार इंच जितना डालना है अंदर, मिट्टी के अंदर, इस तरीके से। ये मैंने लगा दिया। ये स्टिक आपको दो फीट के आसपास का कटिंग लेना है। जब आपको स्टिक लगाना है तब दो फीट के आसपास का कटिंग लेना है। और ये स्टिक मैंने कट करके डायरेक्ट यहाँ लगाया है। अभी इसके साथ ध्यान ये रखना है कि जहाँ से हमने प्लांट कट किया है वहाँ पर हम क्या करेंगे कि सीओसी का पेस्ट लगा देंगे। यहाँ भी हम सीओसी का पेस्ट लगा देते हैं। यहाँ कट किया है तो उधर भी हम लगा देते हैं सीओसी का पेस्ट, यहाँ भी हम लगा देते हैं। जहाँ जहाँ कट किया है वहाँ पर हमें सीओसी का पेस्ट लगाना है। इस तरीके से हम सब जगह पेस्ट लगा देते हैं। दोस्तों, सीओसी पेस्ट कैसे बनाना है उसके बारे में मेरा अलग से वीडियो है, उसका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में दे देता हूँ। वहाँ जाके आप सीओसी पेस्ट बनाने की विधि के बारे में जान सकते हो। ये प्लांटेशन कर दिया कम्प्लीटली। अब हम क्या करेंगे कि इसकी नई जड़ें, तंतु जड़ें है वो डेवलप हो, इसके लिए हम इसके जड़ों में प्रवाह का ड्रिंचिंग कर देंगे। मेरे पास प्रवाह का ड्रिंचिंग करने के लिए द्रावण मैंने तैयार करके रखा है, तो ये द्रावण को मैं यहाँ पर ड्रिंचिंग कर देता हूँ। इस तरीके से हम ड्रिंचिंग कर देंगे प्रवाह का। दोस्तों, प्रवाह के बारे में अधिक जानकारी चाहिए तो मैंने स्क्रीन के ऊपर नंबर दिया है, वहाँ संपर्क करके आप कंपनी का कांटेक्ट कर सकते हो और अधिक जानकारी भी ले सकते हो। और इसके बारे में भी मैंने अलग से वीडियो बनाया है, वो वीडियो का लिंक भी मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे देता हूँ, वहाँ जाके आप देख सकते हो। ये हो गया कंप्लीट प्लांटेशन। ये करने के बाद हमें ये देखना है कि यहाँ से मिट्टी थोड़ी डाउन होती है तो उसके बाद हमें और मिट्टी डालनी है और यहाँ पर पानी रुकना नहीं चाहिए, वो खास ध्यान रखें। इसलिए हम क्या करेंगे, ये डालने के बाद ऊपर से और मिट्टी थोड़ी डाल देंगे कि बारिश का पानी यहाँ पर न रुके और हम ड्रिप से या फ्लड इरिगेशन से पानी देते तो इसके पूरे यहाँ स्टिक के बगल में पानी नहीं रुकना चाहिए, इसके लिए हम ये व्यवस्था कर देते हैं। ये हो गया कंप्लीट स्टिक का प्लांटेशन। तो दोस्तों, ऐसी टेक्निकल जानकारी आपको चाहिए तो हमारे साथ जुड़े नहीं है तो हमारे साथ जुड़ने के लिए ये चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बगल वाली घंटी को ज़रूर दबाएँ ताकि हमारा हर वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहे। तो चलिए दोस्तों, ये वीडियो मैं यहाँ पर समाप्त करता हूँ। मिलेंगे ऐसा ही टेक्निकल वीडियो के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।